आज मैं बनाने जा रहे हूं लौकी की बहुत ही स्वादिर मिठाई इसके लिए मैंने ये दो पतली पतली लौकी ली है और अब मैं इसको बीच से पहले दो टुपड़े कर देती हूं उसके बाद इसके इतने बड़े-बड़े में रिंग स्काट लेती हूं ये लौकी को मैंने इस तरह से काट लिया है इतने मोटे-मोटे लौकी के टुकड़े काटे हैं तो अब मैं इस तरह से इसके अंदर ये जो गूदा है इसको मैं निकाल दूँगी एकदम खाली कर दूँगी इस गूदे को मैं निकाल के अलग कर दूँगी मैं इस तरह से सारे लौकी के रिंग्स तयार कर लूँगी ये लौकी के मैंने इस तरह से रिंग्स तयार कर लिये हैं सब के अंदर का गूदा जो है वो मैंने निकाल दिया है और अब मैं इसको पानी में उबालूँगी मैंने पानी यास के चठा दिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ तोड़ा सा बेंगी وبगिन तोड़ा और इसके साथी पानी अलड़ी गरम है तो मैं इसमें के डाल दे रही हूँ ये लोकी के जो रिंग्स मैंने काड के रखे हैं इन रिंक्स को अच्छी तरह से पानी में दूप जाना चाहिए मैंने इन रिंक्स को उबलते पानी में डाल दिया है और अब इसको ढख के कम से कम, 5-7 मिनिट पहले पकने दूँए इसको उबालते हुए करीब-करीब 7 मिनिट हुए और ये करीब-करीब पक गया है पूरी तरह से नहीं पकाना है इसको थोड़ा सा इसको हमको अभी मतलब कसर रखनी है करीब 60% पकाना है 40% रखना है क्योंकि इसके बाद जब मैं इसको चाशनी में डालूगी तो फिर ये और पकेगा तो अभी मैं इसको निकाल लेती हूँ मैं इसको इस गरम पानी में से इस तरह से छानके निकाल लेती हूँ और इस छलनी वाले बट्रव इसको रख देती हूँ ताकि इसमें जो भी पानी थोड़ा बहुत बचा हुआ है वो भी निकल जाए मैंने ये दो कटोरी पानी गयास पर चड़ाया है और इसमें मैं डाल रही हूँ दो कटोरी ही चीनी और इसको मैं चाटनी बना लेते हूँ जब यह थोड़ा सा घुल जाएगा एक पार इसमें बॉयल हो तो मैं जो मैंने यह लॉकी केरिंस त्यार किये हैं इसको मैं डाल दोगी शीनी को मैं अच्छी तरह तरह चला चला के मिलने दूँगी और एक उबाल इससे में आने दूँगी चाशनी में उबाल आ गया है तो अब मैं इसको इसमें गाल देती हूँ इसको पकाते हुए करीब करीब आठ मिनट हो चुके हैं और ये अची तरह से पक गया है तो अब मैं इसको गैस को आफ कर देती हूँ और इसको अच्छी तरह से खंडा मुली देती हूँ मैंने ये पैन गैस पे चड़ा दिया है पैन हलका गरम हो गया है तो मैं इसमें लाव दे रही हूँ खोया और इस खोई में मिला दे रही हूँ थोड़ी सी चीनी आप चाहें तो चीनी का पुरादा या पीस के इस चीनी को भी डाल सकते हैं और इसको मैं अब इसमें अच्छी तरह से मिक्स होने दूए अगर आप नारियल पसंद नहीं करते हैं तो आप इसको बिना नारियल के बुरादे के भी बना सकते हैं आप इसमें नारियल का बुराजान ना डालें अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ यह थोड़ा सा इलाईची का पामदल और इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर दे रही हूँ अब ये rings ठंडे हो गए हैं तो मैं इन rings को एक दूसरी थादी में ट्रांसो कर लेती हूँ अब मैं इस ring में ये जो मैंने mixture लेया है इस mixture के मैं इस तरह से लड़ू बना रही हूँ और इसको मैं इस ring में फिल कर दूँगी इस तरह से अच्छी तरह से और अगर ये मुझे कम लगेगा तो मैं थोड़ा सा और इसमें डाल दूँगी ये पूरी तरह से भर गया है तो मैं इसको और अब मैं इसके उपर ये जो मैंने पिस्ते लिए हैं इसको मैं लगा दूँगी थोड़ा सा बदाम डाल दूँगी और अब ये मिठाई हमारी ready है, इसी तरह से भे सारे rings को भढ़ लेती हूँ लॉकी की मिठाई बनके तैयार है बहुत ही tasty मिठाई बनी है आप भी इसे बनाके जरूर ट्राइ करें अगर आपको ये पसंद आती है तो इसे like करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें, और मुझे भी बताएं कि ये आपको कैसी लगी, फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, बागाई